नमस्कर अब जोई राज उजी एस्ट्वी निउज अने आपनी साथ है हूँ शुद्वन आयोध्यमा बाविस जानी वारे थनारा राम मंदिर उद्गाटन ने लई अने कॉंग्रिस ना सांसद राहूल गांदी एभाजपने संग पर निश्वान साध्यू छे पोतानी भारत जोडू निया यात्रा दर्मयान राहूले कायू कि आयोध्यमा आयोज़ेत प्रान प्रतिस्ट्रा महटसवनो कारेक्रम मूदी संग नो प्रोग्राम छे राहूले कायू कि मारे धर्मनों फाइद उठावो ना थी अमें तमाम धर्मों नी साथ है छी राखुल गांधिये कॉंग्रिस नी भारत जोडों निया यात्राना त्रीजा दिवस नी शर्वात नागालन ना कोही माना विश्वी मां गामेथी करी हती। भाईस तारी फंक्षिन जो है यह राजनरीटिक फंक्षिन बन गया है। हिंदू धर्म करें मैं भाईस धंचेलара उदर पैंगा है। और युट के हमाया। कि और आतारीक कोा सुरुटेस में गया। पुलिटिकल फ्लेवर दे दिया है इसलाएं कॉंग्रेस प्रेजिडेंट ने इंकार किया वहां जाने का राखोर गाधिये कहूं कि हमें बधा धर्मों नी साथ है जी जे लोकों कॉंग्रेस छोडवा मागता होई ते छोड़ी शकेश है जहां तक धर्म की बात है हम सब धर्मों के साथ यह कहना चाहते है कि जो भी जाना चाहता है जा सकता है गॉंगर्स पार्टी जा सकता है पट भी जाना चाहता है जाना चाहता है वो धर्म के साथ परिस्टनल विष्टा रखता है वो अपनी लाइफ में धर्म का प्रेयोग करता है जो धर्म के साथ पब्लिक रिष्टा रखता है मतलब जो धर्म यहां पे पहलता है वो धर्म का फाइदा उठाने के कोशिश करता है मैं अपने धर्म की फाइदा उठाने के कोशिश नहीं करता हूं मुझे उसमें इंट्रेस्ट नहीं है मगर मैं जो धर्म है उसके जो प्रिंसपेश है उससे अपनी जिंदकी जीने की कुशिश करता हूं विपक्षना इंडिया गटबंधन मा बैठकोनी वहंचनी मुद्दे राहू लेका हूं कि गटबंधन एक थाई ने चूटनी लडशे अने जीत शे बैठकोनी वहंचनी नलईने अमारी वादचीच चाली रहीं छे मोटा भाग नी बैठको सरड छे किटलिक मुश्केल बैठको छे परन्तों में बैठक वहंचनी नमोद दो उके लिले इशू मारी वाधन बैठको जो जाए बैठकोनी भी रहता है बिहार ना सियर मितिश कुमान ने इंडिया गट बंदनना कण्विनर बनावा पर ममता बैनर जी नी नाराजगी पर रहू लेका हूँ कैना नी समस्य आउचे जनों के लावा माउचे आवे बधामा एक भी जाना संकल अंची ए पी के लाव न गाव लाव लगेए और उंको अंचा है लिदी अंड तेमनी साथे वाचीर पन करी विरोडी पोर्ट GSTV अगरति स्रिकुरुष्ण ग्रन्थाल हेरिटेज संस्ता ऐोध्यामा स्री राम मंदिर माटे ध्रКак ढ Chang boulet ठील ती बनेली वालमी की रामायन तयार करी रही छे संस्ता ऐए ड्राप तरीके रामायन नो पंचानु किलोनो महत्मा तयार करे हो छे स्री कुरुष्ण ग्रंथाल हैरिटेज संस्ता अयोध्यामा स्री राम मंदिर माटे 3000 किलोग्राम श्टील थी बनेली वालमी की रामायन तैयार करी रही छे संस्ता ए ड्राफ तरीके रामायन नो 55 किलो नो महात्मा तैयार करे हो छे आयोध्यामा स्री राम मंदिन नी वर्स गांट पर बड़ी रामायन रजुकरवामा आउशे, तेमा घणी विशिष्ट सुविदाओ हशे, ते खास टेक्नोलोजी थी सज हशे, आ रामायन नुँ वजन 3000 किलोग्राम रहे शे, तेना एक पेज नुँ वजन अंदा जीत 100 किलो ह हशे, जैने सेंसर नी मदद थे फिर विशकाय छे, आ रामायन मां 35 थी 35 पेज हशे, जो पहला हम गिरंत जो बनाने जा रहे हैं, वो रामायन बनाने जा रहे हैं, अभी हमने जो डेमो तैयार करा है, और हम आने वाले एक साल के पीरिड में, एक 9 फुट वाई 5 फुट की एक रामयन बनाने जा रहे हैं, जिसका बजन 3000 किलो करीब होगा, और जिसकी हाइट 9 फुट और उसकी चौड़ा ही 5 फुट होगी, जो सेंसर से चलाई जाएगी, जो अपने आभी सेंसर से खुलेगी और 100 किलो का उसका पन्ना होगा, एक ही 500 किलो का होगा, और उसके अंदर 35 प पाना छे तेना दरेक पाना पर महर शिवालमी की रामायन चतुसकोन अनेश लोको कोतरेला छे अमहान स्वरुप टुंकज समे मा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने स्वपवा माऊ से क्योंकि आजकल हम देखते हैं जितने भी योबा नई पीड़ी है मुझे तो नहीं लगता गिरंथों को छूती भी है टच नहीं करती वो नहीं देखती है गिरंथ हमारे जितने रिसी मुनी है उनके द्वारा ही यह बने हुए रख्य हीरे मूती अब कोई नहीं चुना चाहता हमें नहीं लगता जानते भी होंगे कि गिरंथ होता क्या है तो गिरंथों को हम चाते हैं कि गिरंथों को भी समझे और उनको जो ब्राट रूप दिया जाए उनको भी उधर नमन करें और बोले हैं हमारे भारत में कुछ ऐसे भी चीजे रख्य होई है और यह बहुत जरूर पुट अने पहोडाए पांच फूट हाशे त्याना निर्मानमा अंदाजे एक करूर रुप्यानो खर्च थाशे त्याने बनावा माटे राम भक्तो अने अन्य सामान्य जनतानो सहयोग लेवा मावी रहे होँछे ब्योर रिपोर्ट जी एस्टिवी तो भग्वान रामना स्वागत माटे अयोध्या नगरी नवूठानी जैम सज्जचे भक्तो नो अविरत प्रवास सतत रामनगरी तरफ आगण वधी रहुचे कार्तिल ठंडी अने घार धुमसनी वच्चे पन श्रद्धाडू नी संख्यामा कोईज घटाडू नधियावर श्रद्धाणे भक्ती नो ज्यारे एकी साथे मिलन थाई छे तो संकल्प जन मले छे एकी वो संकल्प जे आपणने आपना आराध्य साथे मिलन करावे छे आवाज एक संकल्प माटे अयोध्या नगरी सज्ज छे मोटी संख्यामा भक्तो धर्म नगरी अयोध्या पहुची रहा छे शद्धाडू पोताना आराध्य देवना दर्शन माटे खुब आतूर छे आउस्तुक्ता एटली वधारे छे कि कोई पर मुश्केली छता राम भक्तो ना सतत अयोध्या तरफ आगे कुछ करी रहा छे हार्थी जावी देती ठंडी वपूर सुधी छवाईली रहतू धुम्बसनों सामराज्य ट्रेन के बसमा नथी मरती जग्या तो शुठव भक्तो ने तो भग्वानना दर्शन करवानी लाल सा छे देशना खुडा-खुडा माथी भक्तो अयोध्या पहुची रहा छे तेमनी सवार श्री रामना दर्शन करीने आनंदित थैरे छे मनमा आईश्वन ना दर्शन करवानों आनंद एटलो वधू छे कि कोई पन कठनाई अभक्तो ने रोकी शके तैम न थी बहुत बढ़िया लग रहा है और एक्षा जो थी आज तो पूरी हो गई वापस दर्शन करके वापस कोशिश करेंगे दुबारा जल से जल दा है और बहुत ही बढ़िया मतलब क्या बता है कुछ चीजे शब्दों में बयान नहीं होती है उनमें से ये भी एक है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया सब कुछ बदल गया है मैं पिछले साल आए था तो उस समय तो सिर्फ कुछ भी नहीं था सिर्फ स्टार्ट था और आज देखे एक साल में इतना परिवर्तन है रोड से लेके मंदिर तक शहर सब कुछ बदला हुआ है जहां चलने के लिए छोटे-छोटे रास्ते होते था जितने चोड़े-चोड़े रास्ते हैं तो बहुत फर्क है चिल्ला एक वरिष्मा समगर अयोध्यानी काया पलट थेई चुकी छे अविस्तारनों इत्रबोदों विकास थे होचे कि लाखोनी संक्यामा शद्धाणोंनी हाजरी होवा चता पन कोई अव्यवस्ता न थे शद्धाणोंनों केह हुचे कि भगवानना दर्शन थी जीवन धन्य थायानों अनुभव थाही रहोचे अने अयोध्या पहुचू इस समग्र जीवन नों संभारणों बनी रहशे चेनने से आये हैं साल में एक बार तो जरूर इधार आते थे लेकिन इस सब देखने के बाद बहुत परसा हम सुबह पांच बजे उटके आये हैं हनमानगड़ी के दर्शन किये फिर स्री राम जी के दर्शन किये बहुत ही मतलब मेरा तो रुवा रुवा खड़ा हो गया है सब देखके मतलब अंदर से इतनी खुसी हो रहे हैं बया नहीं कर सकते यह हमारा हालत है एक दम मैं पिछले साल इसी टाइम जन्वरे में आया था दस जन्वरे के आसपास और अभी आया हूँ एक दम मतलब जमीन आसमान कांतर बहुत ही ज़्यादा डवलमेंट बहुत ही मतलब यहां पर जो हो रहा है जो सफाई है और यतम उल्टा हो गया है भगवान रामे जे शिखव्यू के जीवन मां कठणाई गम्मे तेवी होई फर याद करवा करता हमेशा जे मल्यू छे तेम आज आगण वधू जोईये रामना भगतो आज शिख ने सार्थक करी रहा जे कड़करती ठंडी वच्चे पड़ भगतों ने हवे कोई आगण वध्ता रोकी शक्षे नहीं भुरो रिपोट जीएस टीवी तो बुलिटीन में आत्यार इस समय शुब रेक लेवानों अब जो उता रहू जी एस्ट्वी निव्स झाल जीएस टीएस ब करी लेुआ है झाल veteransом now झाल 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 आज़े चारे वाजू राममंदिर नी चर्चा चाली रही चए गणत्री नी घडियो मा राममंदिर नी प्राण प्रतिष्टानू कारिक्रम थवा जई रही चे परन्तु जो प्रभू बिराजमान धे रहा चे आने बर्कत अलीनू नामना आवे तेके विरुते शक्ये बने अयोध्यामा आजे उज्चानू माहोल छे बगवान रामनी भव्य प्राण प्रतिष्टा थवा जई रही छे जो के रामना आ इतिहास मा आपने एवा पात्रनी वाद करिशू जेने दावो करियो के तेने भगवान रामना बाड स्वरूपने जोयू छे तमे साचू साभडियू अमे वात करी रहा चिये बर्कत अलीनी जेमने भगवान रामना देविये चमतकार नो दावो करियो बर्कत अली कॉंस्टेबल बाबरी मस्जीद राम जन्म भूमी 22-23 डिसेंबर 19-1950 नी राम कहानी जियारे दावो थयो हतो के बाबरी मस्जीद नी अंदर प्रगड थया राम लल्ला ए रात्रिये कॉंस्टेबल बर्कत अली जोयू ते निवेदन आजे पन सरकारी चोपडे नोधायलू छे 23 डिसेंबर नी सबार बाबरी मस्जीद राम जन्म भूमी पूलिस चौकी मा तैनात कॉंस्टेबल बर्कत अली गत रात्रिये जे थयो त्यानू निवेदन नोधा विराया हता बर्कत अली नू निवेदन हतू उ रात्रे चोके मा ड्यूटी पर हतो अचानक मैं जोयू के बाबरी मस्जीद ना गुम्बजनी अंदर नीचे खूब मोटा लिला रंग नो प्रकास थयो अने बाद मा आप्रकास खूब सुन्दर रोषनी मा परिवर्ती थयो अने आज रोषनी वच्छे मने खूब दिव्यब बाड़क देखायो ए बाड़क ना वार वार वांकडिया हता शरीर तंदूरा स्थातू जो तातो एव लागी रही हतू कि राम लल्ला स्वयम प्रगर थया छे अने हू जाने के स्वपन मासारी पड़ियो बराबर त्यारेज में जोयू कि बाबरी मस्दिदना मूख्य द्वारननू ताडू जमिन पर टूटेली हालत मा पड़ियो हतू अने अंदर जाने राम लल्ला साकसाद प्रगर थया हता अने त्याथी सततत एकज द्वन निबाहार त्यामनू संपूर्ण निवेदन अंकित करायलू छे ब्योरो रिपोर्ट जी एस्टिवी तो बरकत अलीना निवेदन मा किटलू ताथी शे तमा दरिक लुकाना जुदा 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 जावाच शे शो खरेकर तमने भगवानना बाल स्वरुपने जोया हता इमाटे 22-23 डिसेंबर ओगनी सो गण पचास नी रात्री नी घटना पर डोक्यू कर्वूच रग अवारता सर्यू काठे थी शरू थै हती वर्स उगनी सो उगन पचास नी 22 त्यमज 23 डिसेंबर नी कातिल ठंडी नी रात्री स्थड फैजाबाद एटले के हाललू अयो द्या सर्यू नदीनो काठो रात्रीनो घोरंधकार नदीना काठे एक फान सडगी रही हती अने केटलाक साथू संतो रात्रीना अग्यार वागे नदी मा स्नान करी रहा हता तो केटलाक नदी काठे बैठा हता संतो नुश्नान पून थया बाद तेमने राम लल्लानी मुर्ती ने श्नान करावियू संतो ये राम लल्लानी मुर्ती ने एक टोपली मा राखी बाबा अभिराम दाशे आ टोपली पूता ना शिरे चड़ावी अने केटलाक संतो ए बाल्टी मा सरियू नदिनू जड लिधू आरिते तमाम संतो सीता रामना नाद साथे आयो ध्यानी शेरियो तरफ आगडवध्या फानशना प्रकासमा राम नामनो जाप करतुआ संतो नू टूडू रात्रे ना बार वागिये बाबरी मस्जिद पहुची गयो आ समय मस्जिद मा रखेवार तरीके मौज जन महमद इसमाईल हाजर हता तेमने आटली रात्रे संतो ना मोटा टोडाने जुईने विरोध करियो बाबा राघवदासे इसमाईल ने कहियो के खोटो विरोध न करो आ भगवान रामनी जन्म भूमी शे संतो ना आकरमक तेवर जुईने मौहमद इसमाईल त्याथी भागी छुटियो तेमने घरे पहुचीने आसपाशना विस्तारमा वाद फ्यलावी के बाबनी मस्जिदने नापाक करी देवाई छे बाबा अभिराम दाशे ड्यूटि पर तैनात कौंश्टेबल शेर सिहने कहियो के ताडू खोली दो आसाथेज मस्जिद पर लगावेला ताडाने खोली देवाईू साधोनी टूडिये सर्यू नदिना पानी थी मस्जिद ना त्रणे गुम्बजनी नीचे सफाई करी आतमाम कारिवाही वच्चे सिता रामनो जाप सतत चालतो रहियो आ राम धुननी वच्चे ज गुम्बजनी नीचे संतो ए पोतानी साथे लावेली राम लल्लानी मुर्तिने प्रतिष्टित करी अजू पन राम नामनो जाप सतत चालतो हतो बदा साधू संतो एक बिजाने शुभेच आपता रहिया के राम लल्ला प्रगर्थाया छे राम नामनी धून वधुने वधु जूर थी आ रात्रीना अंधिकार मा गुजती रही गई आकटना बनी त्यारे रात्रीना बार वागे अयोध्या वासियो हजू शियाडानी कल करती ठंडी मा उंग मानी रहा हता अन्य मंदिरूमा पंशान्ती छवायली हती जो के बाबरी मस्जिद मा जे थाई रही हतू ते एक इतिहास बनवा जय रही हतो वहली सवारे चार वागे अयोध्याना अन्य मंदिरूमा हल्चल शरू थाई गई मंगडा आरती थवालागी परन्तु बदा एव वाथी अजान हता के गद मौडी रातरी सुधी बाबरी मस्जिद राम जन्म भूमी क्षेत्र मा सू थायो छे दिवश शरू थाय त्याज समगर अयोध्या अने फैजाबाद मा वायू वेगे समाचार फ्यालाया के मौडी रातरे बार वागे राम लल्ला प्रगड थाया छे अने ते पन बाबरी मस्जिद मा स्त्रद्दाड उनो धसारो मस्जिद तरफ आगण वद्वाला गियो आगटनानी ततकाल लखनव मा उच्च स्तरे जान कराई राध्धानी लखनव थी तमाम स्तिती पर बाज नजर राखवा मा वी रही हती फैजाबाद वहवटी तंत्रे कटना पर ततकाल कारेवाही शरू करी सवथी पहला पूलीस च्वाकी मा तैनात कोंश्टेबल बरकत अली नू निवेदन लेवायू तेमने पोताना निवेदन मा राम लल्ला प्रगड थाया हुआ रू जणावियू बरकत अली ना आ निवेदने वहवटी तंत्रने हज मचावी नाखियू एक मुश्टेबले आ निवेदन ने परतलेवा माटे घणू दबान करियू परन्तु छेक सुधित येवो आ निवेदन पर अडग रहया बरकत अली एज रटन चालू राखियू के तेमने राम लल्ला ने प्रगड थता जुया छे आने ते एक दिव्या अनुभाव हतो ब्योर रिपोर्ट जी एस टीवी शुब भगवान खरेखर प्रगड थया हता कॉंस्टिबल बरकत अली ने प्रभूश्री राम नो खरेखर साक्षात कर थयो हतो बाबरी मस्ज़िद मा राम लल्ला नी मूर्ती ने प्रस्था पित करवानी घटना ने बरकत अली साथी शू संबंच्छे इवा अनिक सवालों ना जवाब तपास मा सामयाउता गया 22-23 डिसेंबर ओगणी सो ओगण पच्चास नी रात रिये जियारे बाबरी मस्ज़िद मा संतो नो टूर उदसी आभियू पैजाबादना वहवटी तंत्रय ततकाल कारेवाहिशारू करी सव प्रथम पोलिस चौकी मा तैना बरकत अली नू निवेदन लेवाईू बरकत अली ये कहिऊ के घटना बनी त्यारे तेवो ड्यूटी पर तैना था था त्यमने राम लल्लाने प्रगट थता जुया आज़े जुके बरकत अली ना वरिष्ट अधिकारी ये त्यम ना थी विपरित अने विरोधा भासी निवेदन आपिऊ अयोध्य पोलिस चोकिना इंचार जे जणावियू के राम लल्लानी मुर्तिनी ज्यारे प्रस्तापित कराई त्यारे बरकत अली आराम करी रहया हता त्याना बदले शेर सी फरज बजावी रहया हता तपास जेम जेम आगरवधी तेम तेम वदू खुला सा थाया श्टेसन इंचार जे शेर सीहनू नाम लिदू परन्तु शेर सीहनी ड्यूटी ब्यक कल्लाक पहलाज समाप्त थाय चुकी हती परन्तु तेमने बरकत अली ने कहियू के तमे थोडी वार आराम करू हू ड्यूटी करी लओ छू शेर सीहनू सू हतो इरादू जानी जूइने बरकत अली ने आराम करवा मूख लायू शेर सीबाबा अभिराम दास्ती प्रभावी थाता तेमने पहले थी जान करी हती के साधूओनू टोडू मुअडी रातरे बाबरी मज्जित पोहचवानू छे जेती तेमने जानी जोईने बर्कतली ने आराम करवा मोकले दिधा जेती कोई पन विग्नव अगर निर्धारित जग्या पर निर्धारित समय भगवान रामनी मूर्ती ने प्रस्तापित करी शकाई साधू संतोय बाड रामने प्रस्तापित करवानी विधी पून करी अने बाद मा शेर सी हैं, रातरे ने उंग मानी रहिला बर्कत अली ने जगाव्या हता बर्कत अली ये क्यम कहियू? मने भगवान नो साक्षातकार थायू? बर्कत अली चालू ड्यूटी ये आराम फर्मावी रहया हता जे सपश्ट रेते तेमनी फरजमा बेदरकारी हती जियारे तपास दर्म्या निवेदन नौधवा मा आवियू त्यारे बर्कत अली ये फरजमा बेदरकारीने खुली पाडवा मांगता ना हता तेमाटे भगवान रामना प्रगर्थवानू निवेदन आपियू जोके छेलने सुधीतो तेवो पोताना निवेदन पर अडगज रहया ब्योरो रिपोर्ट जी अश्टीवी तो हवेचे ये पावन भुमी आयो ध्याना सर्युगाट पर केचे आत्यारे हाल आरती थे रहेचे आउ सिधाज तेदरश्यू आमें आपनें बतावे लाष्ट जी यूदेटीPe wealthy रहेचे ये व्याट बप्रुय को तो हवेचे ये रहेचे ुदू झाल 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 शामिल हुए है कि हमारे लिए बहुत भागे के बात है आप जितना टीवी पर देख लें सुन लें पढ़ लें यहां का जो माहौल है वो यहीं आके अनुभव हो रहा है हम भी कोई एक्सपेक्टेशन से नहीं आये थे हमें मौका मिला हम आ गए वह बहुत ही आनंद आनंद में बुलकुल माहौल है आपका क्या नाम है तानु तानु प्रकाश जी धन्यवाद आपका के आद्माद से लाद से आपका क्या तान्द में अ 끊ेंगी है आइट लेना? आइट लेना? तो त्यारे हाल पावन भुमी आयो ध्यामा सर्युखाट पर आर्ती थाई रही छे अलहा दक वातावरन अत्यारे हाल जोवा मड़ी रहो छे भक्ती में वातावरन सवकोई अत्यारे हाल रामनी भक्ती मां लीन जोवा मड़ी रहा अब जोईश खोचो के किकलो सुंदर नजारों छे वर्षो वर्ष पचि जारे अघणी आवी छे पूजा पूजा विधी कारेक्रम चाली रहो चे पूजन विधी करवा मावी रही छे तो वड़ा प्रधान नरेंद्र मूदी ये पढ़ा ग्यार दिवसा अनुस्थान कर्याश